Hello Friends, आज मैं बात करना चाहूँगा एक बहुत important बीजिनिस के बारे में जो अभी जिसका demand बहुत ही जादा है क्योंकि जो thermocool के band के बाद जो paper plate जो business का demand हो बहुत ही जादा है क्योंकि जो thermocool का जो plates है जो वह environment के लिए बहुत ही जो हनी कारख है इसलिए जो पेपर प्लेट बिजनेस अभी बहुत एक बहुत डिमांड में है मतलब अभी एक बहुत जो जो मीडियूम रेंच में जो सबसे ज्यादा चलने वाला जो बिजनेस और पेपर प्लेट है क्योंकि मैं इस बिजनेस के साथ बहुत ही करीब से मैं इसके साथ बहुत ही मेरा experience है इस business को लेकर और मैं आप लोगों से स्रेप उस experience को मैं सेयर करना चाहूंगा कि इस business को करने के लिए आपको जो machinery और जो marketing के लिए बैसी के लिए मैं उसके उपर बात करना चाहूंगा और इस business को करने के लिए आपको जो machine चाहिए दोनों दो प्रकार के machines available है अब इंडिया मांट में आप जो paper plate machines को सार्च करके आप उसे आप देख सकते हो कि दोनों प्रकार के जो machines है उसमें जो पहले जो एक जो automatic machine है और एक जो hydraulic machine है तो hydraulic machine का जो प्राइस है वो थोड़ा automatic से थोड़ा जादा है मतलब बहुत ज्यादा नहीं थोड़ा ज्यादा होगा और इसका जो जो machine में जो जो plates जो बनते हैं उसमें different dice लगते हैं और जो machines जो आती है आप उसे आप single die भी ले सकते हो अगर आपको budget थोड़ा कम है तो और double die के लिए थोड़ा budget बढ़ सकता है मैं आप से recommend करूंगा कि जो automatic machines है उसे आप मत खड़ी दें जो hydraulic machines है उससे आप उसको आप खड़ी दें क्योंकि जो hydraulic machines है उसमें आप जो design paper plates आप बना सकते हों जो automatic machines है उसमें आप design paper plates आप नहीं बना पाऊगे तो जितने भी लोग automatic machines जो पहले जो खड़ीद है फिर आप hydraulic machines की खड़ीतने के लिए जा रहे हैं क्योंकि market का जो demand है वो अभी hydraulic machine में ही है जो hydraulic machines की प्राइस है वो different price है मतलब इंडिया माट से आप उसे चेक कर सकते हो और double dice के लिए 90,000 करिबन 1 lakh के करिबन आता है double dice अगर आप single die के तरफ जाओगे तो कहीं नहीं आप 70, 75,000 के आसपस आपको machines मिल जाएंगे और dice के लिए जो different dice है मतलब आपको जो बारा इंच थोरा जो प्लेट जो बड़ा प्लेट है उसके लिए आपको बारा इंच जो डाई चाहिए और उससे छोटा आप 8 या 7 या 6 या 4 जितने भी सारे dice है आपको dice अलग से खरीदना पड़ेगा तो यह तो गई यह तो है कि business में जो जो machines का यूज होता है और इस business को करने के लिए जो सबसे जो बहुत जो marketing बहुत बड़ा एक समस्या है क्योंकि जब भी हम लोग कोई business करने के लिए जाते हैं सबसे जो पहला सबसे पहला जो जो दिमाग में जो चीज आता है जिसके marketing कैसे करें machine तो हम खरीद लेंगे ठीक है उतना जादा budget नहीं है machine हम खरीद लेंगे इंडिया मार्ट से जाके search करके मार्केटिंग के लिए मैं रेकमेंड करूंगा कि आप जो डिटेलर को मत दीजिए क्योंकि आपको जब business expand करना है तो आपको डिटेलर से आपका काम नहीं चलेगा अब आपके आसपास जितने भी market है बड़ा या छोटा अगर कोई बड़ा market हो तो कोई बड़ा सहर हो मैं बड़ी सहर में तो बहुत आपको जो wholesale मिल जाएगा अगर कोई medium market भी हो तो आप कहीं नहीं जो दो या तीन आपको मिली जाएगा जो wholesale दुकान के साथ आपको कॉंटक करना है उसके बाद अब जब उसके साथ कॉंटक करना चाहोगे जाओगे जब आपको पहले उतना importance नहीं देगा एक सच्चाई है क्योंकि ओ कहीं से आपको दूसरे कोई किसी से भी ओमाल खडीद रहा है और आपको पहले जो अप्रोच करना है आपको पहले जो market में अभी क्या price चल रहा है उसके बारे में आपको information लेना है और उस information के बाद आपको थोड़ा कम price में market में जो price चल रहा है उस में से आपको थोड़ा सा कम price में उसे आपको proposal देना है मतलब आप उस wholesale दुकान को बोलिए कि जो rate से आप खरीद रहे हैं कि market में जो rate चल रहा है हम उस rate से थोड़ा कम rate में आपको provide करेंगे क्योंकि आप इसी तरीके से आप market में एंटर कर पाऊगे क्योंकि यह business कोई branded नहीं है कोई आप सभी local products हैं तो आप ऐसा नहीं approach करोगे कि मेरा products better है सबका जो product से लदबक इसमें सहीम ही रहता है तो इसके लिए आपको थोड़ा प्राइस में थोड़ा compromise आपको करना पड़ेगा और अगर आप price compromise करोगे तो निस्ती तौर पर आपको एक chance देगा अगर आप चांस अगर आपको मिले निस्ती तौर पर आपको चांस मिलेगा जब आप price में थोड़ा कम करके दोगे और निस्ती तौर पर आपको थोड़ा ओ जो opportunity है और बोलेगा तो उसके बाद आपको बहुत honesty के साथ मतलब business proper तरीके से आपको उसे मतलब आप जब भी आपको जो product देने के लिए बोलेगा आप उसे late मत कीजिए जब आप जो time to time आप mental कीजिए तो इसी तरीके से आप जो market में आप इंटर कर पाऊगे उसके बाद अगर market में इंटर करने के बाद आपके लिए बहुत easy रहेगा उस business को करने के लिए और अगर आप इसी तरीके से आप कोई चोटा market से एक wholesale customer और बड़ा market से अगर दो customer आप अगर आप customer आपको मिल जाता है तो आपका जो business expand के लिए बहुत ही easy रहेगा कोसेस एही कीजिए कीजिएगा की business को expand करना है मतलब एक machine खरीदे उसके बाद आप target आप रखेगा की एक से दो जो machines है उसे हम खरीदे और एक चीज जो इस business में है इस business में एक और एक machine आता है जो manual चलता है कुछ ना कुछ जो machine में जो दिक्कत और जो machine में जो कुछ भी खराबी और आपके बस अगर एक machine हो तो कुछ ना कुछ आपका जो जो problem machine में आए गई आएगा तो एक दो दिन तक हो सकता है maximum कि आपका machine खराबी रहे आप उसे जो problem है उसे ठीक नहीं कर पाए तो उसके साथ अगर एक manual machine जो maximum 30,000 के आसपाद आता है उसे आप एक खरीदी है क्योंकि जब भी आपका जो electric में चलने वाला जो semi-automatic जो या automatic जो machines हैं अगर वो अगर कुछ machine में अगर कुछ technique की खराबी हो तो आप उस time पे आप manual से आप काम चला सकते हो हाला कि जो manual में जो labor cost आपको ज्यादा आएगा फिर भी आपको जो आपका जो customer है आपका जो wholesale customer है उसे आप time to time maintain करने के लिए एक बहुत एक एक आपके पास एक option रहेगा कि अगर आपका machine अगर खराब रहता है तो फिर भी आपके पास एक option रहता है कि अपने एक manual machine आप 30,000 के खरीद लीजिए इस business को चलाने के लिए एक बहुत एक जो बेस्ट जो जितने भी procedure से मैंने आपके साथ मतलब उसके machines के बारे में machines के बारे में जो आपको इंडिया माट से उसके प्राइज और आप उसके जो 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 डिलर के जो contact number है उसके साथ आप easily बात कर सकते हैं और आप उसे के साथ जो negotiate आप कर सकते हैं और negotiate करने के बात तभी आप machine को खरीदिये और machine को खरीदते वक्त आप automatic के तरफ मत जाईए automatic machine मत खरीदिये और आप निसीत तोर पर जो इसका जो हाइड्रोलिक जो फरसन है उसे खरीदिये और उसके बात मैंने आपको बताया कि जो marketing experience है क्योंकि यह मेरा मेरा खुद का experience है मैं आपके साथ share किया जो raw materials के बारे में आप जो machines और raw materials आप जहां से machine खरीद होगे और आप आप जो raw materials आप होई से भी आप ले सकते हो और raw materials के लिए आप दूसरे भी आप जो paper place raw materials आप इंडिया माट से भी सर्च कर सकते हो तो एक आपके लिए बहुत ही एजी है क्योंकि इंडिया माट निस्थी तोहर पर बहुत एक importance एक app है business के लिए तो ए मैं आपके लिए share किया अगर आप किसी भी तरीके का कोई आप कमेंट करना चाहते हो तो निस्थी तोहर पर आप कमेंट कीजिए और किसी भी तरीके का कोई अगर आपको दिक्कत हो या कुछ business करते बहुत कुछ problem हो तो जो marketing tips मैं आपको दिया हूँ और केवल only मेरा अपना experience है तो experience के base में आपको marketing का जो procedures है मैं आपके साथ share किया हूँ तो अभी आप जो video देखिए जिस तरीके से जो machine जो है और किस तरीके से काम करता है जब है जो एंच जो जो ङुए झाल फक्वड़ल आपक in कॉवास से कामकाs उचे weटाल भी दोाज़का अपके ऒाक्रशों मेजेश प्रूफ पल इके साथ-भपिछ भाली कहा लोटाओे जो खिएज़ बहरना को खिरे से कर वाली किज़ प्रवयुबंगाउा भूशोचाफ़ झाल ऑच्तों प्रिकराकि मैं झेंट झोजमारती झालें कि अर्टाफी काग 먹고हु कि अब dinner? कि ऐस परिकर? कि ऐसा पर जदेंगे झाले का लाएसी का यो कि घसiper ही झालके सराद़ो लाएस कि तामरे सेंगे स SU 감사 बोलोब रचिए बॉलोब ऑगगाज एखेंगे लुपटो हैंचिए, और भॉब अईयाओाजिद में पॉपटरी जारो इयाओब कोपने हम आदाजाबाबाब चुब और लाओेंगा पंचिए, भॉब लिएाँ एपड़ लुड़ मेश पाईब दुछ लुटुछ सहाँ लुटब लुटुछ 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 लाज़ प्रुम्राप्ट